Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो ये ना थोड़ी सी क्लिप एक छोटी सी गाँव की थी तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ और आप लोगों को दिखा दूँ। तो गाँव में जो है ना एक दिन बहुत अच्छी धूप निकली थी। तो अच्छी भी नहीं थी मतलब ज़्यादा तेज़ से तो नहीं थी, लेकिन ठीक ठाक धूप थी जिसमें हमारे कपड़े, स्वेटर वगैरह बहुत अच्छे से सूख गए थे। तो उसी दिन मैंने ना थोड़ा सा सूट कर लिया था छत पे जब थे हम। बच्चे वैसे बहुत परेशान कर रहे थे, फिर भी मैंने सूट कर लिया था। और यहाँ पे पता नहीं ये क्लिप कैसे ऐसे उल्टी सूट हो गई मुझसे, उसके लिए मुझे माफ़ कर देना, सॉरी। और तो मैंने तो पता नहीं कैसे ये गलती से ऐसे सूट हो गई, पर फिर भी जब मैं आप लोगों के साथ शेयर कर ही रही हूँ तो मैंने सोचा ये गाँव की क्लिप भी आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ। गाँव की वीडियो देखना बहुत से लोगों को अच्छा भी लगता है, लेकिन वहाँ पे जाके वीडियो डालना पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि वहाँ पे बिल्कुल भी नेट नहीं आता है, कतई भी नहीं आता है। और हम जो है मतलब घर से बाहर नहीं जाती हैं, क्योंकि जा तो सकते हैं, ऐसी बात नहीं है कि नहीं जा सकते हैं, लेकिन फिर भी एक होता है ना कि हम नहीं जाते हैं घर से बाहर। हमारे यहाँ घर से बाहर नहीं निकलती हैं बहुएँ, घर में ही रहती हैं, मतलब खेतों वगैरह में नहीं जाती। अगर मैं खेत वगैरह जाती तो <laughs> शायद वहाँ पे नेट वगैरह आ जाते, तो हम खेत तो जाते नहीं हैं, तो नेट घर पे बहुत ही स्लो आता है, बहुत ही मतलब आता ही नहीं है सच में। ना ही हम किसी की वीडियो देख पाते हैं और ना ही हम अपनी वीडियो डाल पाते हैं। उसमें इतना गुस्सा आता है, इतना गुस्सा आता है, बहुत ज़्यादा। तो देखिए यहाँ पे मैं बच्चों के ना जो छोटे छोटे कपड़े हैं उनको पलट दूँगी, मतलब ताकि वो अच्छे से सूख जाएं। मैं आपको बता दूँ, मैं घर पे गई थी, मेरी देवरानी को जैसे मतलब बच्चा हुआ था लड़की, तो और उनकी एक लड़की ऑलरेडी है पहले से, तो वो भी छोटी है, दो ढाई साल की है। तो बच्चों के कपड़े बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, आप लोग देख सकते हैं पूरी छत पे कपड़े कपड़े ही हैं, क्योंकि उस दिन धूप निकली थी और मैंने सारे के सारे कपड़े धो दिए थे उस दिन। और वेट कर रही थी मैं भी धूप निकलने का, उस दिन अच्छे से आई तो मैंने धो दिए सबके, अपने भी, बच्चों के भी। तो बस इनको मैं ना अलट पलट रही हूँ कि ताकि ये धूप जाने से पहले अच्छे से सूख जाए और मुझे ज़्यादा फिर <laughs> दिक्कत ना हो, क्योंकि बच्चे वगैरह ना भिगवा, मतलब गांव में ज़्यादा ही कपड़े कुछ गंदे करते हैं, पानी में भिगा लेते हैं, मिट्टी से खेलते हैं तो उसमें गंदे कर लेते हैं, चूल्हे में जाके काले कर लेते हैं, इसलिए तो बस यही चलता रहता है यहाँ पे। और गांव में वैसे अच्छा भी लगता है बहुत, और काम भी <laughs> ज़्यादा ही हो जाता है, पर कोई बात नहीं, दो चार मतलब जाते हैं दो चार दस पाँच दिन के लिए, तो उसमें क्या काम और क्या ज़्यादा काम, कुछ नहीं, फिर भी हम तो कर लेते हैं, कोई बात नहीं। यहाँ पे तो हम इतना काम नहीं करते हैं, गांव में जाके कर लेते हैं, कोई बात नहीं। वैसे भी काम करने से कोई छोटा या बड़ा नहीं होता है तो हम तो भाई कर लेते हैं। और ये जो जैकेट मैं पहनी हूँ ना, ये मेरी बहन ने बनाई है अपने हाथ से तो बहुत ही अच्छी लगी मुझे, उसने मुझे दी है। तो ये आ जाती है यहाँ की क्लिप और ये आज की क्लिप है जिस दिन मैं वीडियो डाल रही हूँ। नहीं, वीडियो डालने से एक दिन पहले की है। तो मैं यहाँ पे पानी गर्म कर रही थी अपने नहाने के लिए। मुझे नहाने जाना था तो मैंने लगा दिया है रॉड और पानी गर्म कर लूँगी। <clears throat> और यहाँ पे इतनी ठंड है, इतनी ठंड है, बहुत ज़्यादा सच में धूप नहीं आई है बिल्कुल भी। तीन चार दिनों से धूप नहीं आई है सच्ची में बहुत। और ठंडी ठंडी हवाएँ इतनी चल रही हैं, इतनी चल रही है मतलब गेट से बाहर जाने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है। आप लोग देख सकते हैं सामने एक कपड़ा है जो इतनी तेज़ से हिल रहा है, देख सकते हैं ना आप लोग। हाँ बहुत हवा चल रही है सच में। तो ये मेरे हस्बैंड की शर्ट है जो वो पहन के जाते हैं अपने काम पे। तो मैं ना ये थोड़ी सी सूख चुकी थी तो मैंने इसको अंदर रख दिया है, बाहर मुझे और कपड़े सुखाने हैं इस वजह से। और अभी मैं छत पे भी नहीं जा रही हूँ तो मेरे कपड़े वगैरह बहुत ही कम सूख पाते हैं। और देखिए यहाँ पे मैं कपड़े धुलने आ गई हूँ अभी नहाने के बाद। मैं नहा ली थी और मैं कपड़े धुल रही थी तो मैंने सोचा वीडियो शूट कर लेती हूँ थोड़ा सा, डाल दूँगी नहीं तो फिर रह ही जाएगा इसलिए। और मेरे आजकल मैं छोटे छोटे ही वीडियो मतलब बना पाती हूँ, ज़्यादा बना भी नहीं पाती हूँ और छोटे छोटे से ही डाल भी देती हूँ ताकि लोग पूरी वॉच करें वीडियो को और पूरा देखें और कुछ तो सपोर्ट मिले इस वजह से। तो देखिए मैं यहाँ पे जल्दी जल्दी से कपड़े धो लेती हूँ और सुखा दूँगी क्योंकि काफ़ी टाइम बारह बज चुके थे और हवा चल रही है, धूप तो नहीं है लेकिन हवा से ही कपड़े सूख जाएँगे, धूप तो मिलती नहीं है। और गली में बिल्कुल भी धूप लगती नहीं है क्योंकि इधर इधर से सबके मकान सबके घर हैं तो धूप तो कतई नहीं आती है। लेकिन ये सब करने के काम हैं <laughs> ये तो करने ही है, ये तो रुकेंगे नहीं एक भी दिन। अगर एक भी दिन मैंने कपड़े नहीं धोए तो सच में अगले दिन बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और फिर थोड़ा आलस आता है धोने में, इसलिए मैं डेली ही अपने कपड़े धो देती हूँ। तो ये देखिए अभी मैं गाँव से आई थी तो मैं धीरे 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 मतलब रोज़ तीन चार जोड़ी तीन चार जोड़ी कपड़े धो रही हूँ। अगर एक साथ धोने बैठूँगी तो वैसे ही तबीयत ठीक नहीं है। तो बस ये देखिए, और अभी मैं देखिए हमारा बाथरूम बहुत छोटा सा है, ज़्यादा बड़ा नहीं है और यहाँ पे कुछ ना कुछ तो कॉम्प्रोमाइज़ करना ही पड़ता है अगर हम किराए के घर में रहने हैं तो। <laughs> कभी कभी बाथरूम छोटा होता है, कभी कभी रूम भी रूम भी मेरा ज़्यादा बड़ा नहीं है। इसमें किचन है तो ठीक है, अगर इसमें किचन नहीं होता ना तो भगवान में बहुत प्रॉब्लम में पड़ जाती। अच्छा है कि इसमें किचन है। तो रूम मेरा छोटा है और सामान ना मतलब काफ़ी हो ही जाता है। जब हम यहाँ कई सालों से रहते हैं तो सामान तो पता नहीं इतना कहाँ से आ जाता है, समझ में बात नहीं आती है सच में। इतने कपड़े हो जाते हैं, इतने बहुत ज़्यादा। तो देखिए मैंने कपड़े धो लिए हैं, यहाँ पे मैं अपने बाल झाड़ूँगी, उसके बाद जो है हम बाहर आग ही जलाई थी सबने, तो मैं वहाँ पे आग सेकने जाऊँगी। और मैं बाहर वीडियो वगैरह नहीं बनाती हूँ क्योंकि अच्छा नहीं लगता है ना सबको, इसलिए। तो यहाँ पे बाबू ने कहा, मम्मी मैगी बना दो। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ मैगी बाबू के लिए। ज़्यादातर मैं मैगी बिल्कुल बनाती नहीं हूँ, बहुत ही कम बनाती हूँ, क्योंकि ये सब मैदा वगैरह की होती है तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है तो मैं कभी कभी बना देती हूँ। अभी तो मैं डेढ़ दो महीने में बना रही हूँ मैगी, काफ़ी दिनों से नहीं बनाई थी मैंने, आप लोगों ने देखा ही होगा मेरे वीडियो में। और बस यहाँ पे ये दो मैगी है, एक थोड़ा सा मैं भी खा लूँगी, थोड़ा बाबू खा लेगा। देखिए आप लोग देख सकते हैं इसको यहाँ पे यहीं पे खड़ा रहेगा तब तक इसको मैं बना के नहीं दूँगी। और बोल रहा है मुझे कच्ची दे दो, मैं कच्ची ही खा लूँगा। <laughs> थोड़ी सी उठा के भी ले गया। तो बस देखिए यहाँ पे ना मैंने प्याज वगैरह डाल के तड़का लगाया था और ये वही कढ़ाई है जिसमें मैंने पूड़ी बनाई थी तो ये थोड़ी सी जल गई है। अब मैगी बनाने के बाद ना मैं इसको अच्छे से धो दूँगी और तो इसलिए आपको ऐसी लग रही है गंदी गंदी सी, लेकिन नहीं ना, ये थोड़ी सी जल गई थी कढ़ाई पूड़ी बनाने में। ये बहुत हल्की है ना, बहुत हल्की है। तो बस ये देखिए ना बाबू यहाँ पे मैगी खा रहा है और आप लोगों को मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें प्लीज़। तो चलिए मैं चलती हूँ, मिलती हूँ मैं अगले वीडियो में। और आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसा लगा छोटा सा ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, और प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। तो बस ये देखिए बाबू ना यहाँ पे खा रहा है मैगी, और हाँ उसको ना ये कांटा चम्मच ही चाहिए होती है, वैसी चम्मच से नहीं खाता है। तो चलिए फ्रेंड्स चलती हूँ, मिलती हूँ मेरे अगले वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।